नमस्कार दोस्तों, तो आज आपके सामने लेके आया हूँ मैं Type 5 के क्वेश्चन, सेकंड लास्ट टाइप है, ठीक है। उसके बाद में जो क्वेश्चन Type 6 होगा वो होता है ना, आप लोगों ने सुना होगा, क्वेश्चन देखा होगा कि एज के अकॉर्डिंग अरेंज करना, कुछ लोगों को वेट के अकॉर्डिंग अरेंज करना, यानी कुछ कुछ क्वेश्चन इस टॉपिक से रिलेटेड भी हो गया और वो मोस्टली क्वेश्चन हो गया जिसमें अपने पजल वाले क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो वो वाला लास्ट टाइप है, उसमें हो सकता है एक वीडियो बनाना पड़े या फिर अगर क्वेश्चन ज़्यादा लेने हैं मुझे दो वीडियो में बता दूंगा मैं। तो आपका ये सेकंड लास्ट टॉपिक है। टॉपिक क्या है, दो लोगों का स्थान दिया हो, तीसरा उनके बीच में बैठा हुआ हो, ठीक है। तो आपको समझ में आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें कुछ अलग लॉजिक लग रहा है, बिल्कुल अलग लॉजिक नहीं लग रहा है, जो अब तक हम पढ़ते आए हैं उसी कंसेप्ट का यूज़ करके आराम से हो जाएगा, बस थोड़ा डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन बनते हैं इसलिए मैंने सेपरेट लिया है। उससे पहले एक छोटा छोटा सा डाउट क्लियर कर दूँ मैं, आ, कुछ बच्चों के मैसेजेज आए थे कोर्स के रिगार्डिंग कि कोर्स कब तक हो जाएगा, क्या नहीं हो जाएगा। तो एक चीज़ पे ध्यान दें आप कि विद इन 2 मंथ हम कौन-कौन से टॉपिक कवर कर लेंगे, आप मैच कर लेना चाहे सीपीओ से सिलेबस से, जो कि सबसे नज़दीक एग्जाम सीपीओ का आने वाला है, बाकी cgl वगैरह का एग्जाम तो लेट है, तब तक तो मैं 3 महीने में तो पूरा करा ही दूंगा। लेकिन सीपीओ के एग्जाम से पहले भी और हो जाएगा, लेकिन अभी मैं 2 मंथ का टारगेट लेकर चल रहा हूँ कि 2 मंथ में एटलीस्ट ये पोर्शन तो कवर होगा। क्या क्या, Ranking Test ख़त्म होने वाला है, इसको ऑर्डरिंग रैंकिंग के नाम से भी जाना जाता है, आपको उसमें मिल जाएगा। इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़, मैंने रैंकिंग, एक बच्चे का डाउट ये भी था कि सर आपने Ranking Test को पहले क्यों लिया है, क्योंकि जो हम इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ करने वाले हैं, अगर आपका Ranking Test आपने अच्छे से पढ़ा है, पूरा वीडियो वन से अगर आप पूरा देखते हुए आए हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, हाँ प्रैक्टिस के रिगार्डिंग बात बता दूं, एक बच्चे का मैसेज आया था प्रैक्टिस करने के लिए सर क्या लें। प्रैक्टिस करने के लिए आप वैसी बुक मत लो, आप प्रीवियस ईयर पेपर ले लो। प्रीवियस ईयर पेपर 10 ईयर के 15 ईयर के अगर आपने पेपर निकाल लिए, उनके अगर प्रैक्टिस करते जा रहे हो, या सैम्पल पेपर ले लो उसी से रिगार्डिंग, और चैप्टर वाइज, चैप्टर वाइज लेना, मिक्स वाले मत लेना, चैप्टर वाइज मिल जैसे किरण पब्लिकेशन मिल जाता है, चैप्टर वाइज होगा तो आपका ये रहेगा हाँ मैंने चैप्टर कंप्लीट किया, फिर आप क्वेश्चन लगाओगे, ठीक है। और उन क्वेश्चन को लगा के आप एक काम और कर सकते हैं, हम एक इनिशिएटिव कर सकते हैं कुछ टाइम के अंदर कि आपको अगर लगता है जब आपने चैप्टर कंप्लीट कर लिया, उसके बाद में आपके पास जो क्वेश्चन का सेट बच गया, पहली बात तो मैंने बोला था टेलीग्राम चैनल स्टार्ट करेंगे, वहाँ डाल सकते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको लग रहा है कि प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही है इन क्वेश्चन में, आप उनको कमेंट सेक्शन में सेंड कर देना चैप्टर कंप्लीट करने के बाद, और जिस इस क्वेश्चन में पहले प्रॉब्लम आएगी उस क्वेश्चन के रिगार्डिंग कंसेप्ट को दोबारा सुन लो अच्छे से, दोबारा देख लो, फिर भी प्रॉब्लम आती है कमेंट सेक्शन में डाल देना, मेरे पास क्वेश्चन का बंच इकट्ठा हो जाएगा, उन सबको मिला के मैं वीडियो लेक्चर लेके आ जाऊँगा एक्सप्लेनेशन करने के लिए। भले ही चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, अगले चैप्टर पे चले जाएंगे, फिर भी मैं इस चैप्टर की प्लेलिस्ट में वो वाला वीडियो ऐड कर दूंगा। इसलिए एक तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिससे लेटेस्ट वीडियो आते रहेंगे, दूसरा जो भी फ्रेंड्स है आपका जिसको रिक्वायरमेंट है उसको सेंड कर देना, जिससे कि, और हाँ सब्सक्राइब करने का फ़ायदा आपको ये है कि लेटेस्ट वीडियो मिलेगी, मुझे फ़ायदा ये रहेगा मुझे कि एक्चुअल क्वांटिटी दिखेगी, हाँ इतने बच्चे रेगुलर पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वो वाली चीज़ आप कर लेना, आप सेंड कर देना कमेंट सेक्शन के अंदर जो भी आपको क्वेश्चन में प्रॉब्लम आए, पूरा चैप्टर कंप्लीट करने के बाद उन क्वेश्चन को लेके मैं आपके सामने वीडियो एक्सप्लेनेशन बना के लेके आ जाऊँगा।
तो ये वाला हो गया इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़, उसके बाद वर्ड प्रॉब्लम भी आती है और कोडिंग डिकोडिंग, ये टॉपिक, तीन टॉपिक। उसके बाद लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट कराऊंगा, फिर सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट, सीक्वेंस थोड़ा उल्टा पुल्टा हो सकता है लेकिन ये टॉपिक कवर होंगे। फिर सिलोगिज्म अच्छा खासा टॉपिक है, पाँच से छः क्वेश्चन बन जाते हैं। वेन डायग्राम इंपॉर्टेंट है, ये कराऊंगा। फिर इनपुट आउटपुट है, ब्लड रिलेशन है, डायरेक्शन सेंस है, code inequalities, missing number, puzzles, ये सारा काम आपका टू मंथ में मैं पूरी ट्राई करूंगा कि हो जाएगा। दूसरा, आप एक रूटीन बना लो ये वाला कि आप सुबह उठ के जब भी पढ़ते हो या किसी भी टाइम पढ़ते हो तो मान के चलना कि आपके पास में नए दो वीडियो एटलीस्ट मिलेंगे ही मिलेंगे आपको, किसी भी टाइम आप उठाओगे तो, ठीक है। मैं ट्राई करूँगा एक दिन में कम से कम दो वीडियो आए, वरना तीन वीडियो भी आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। डेटा के ऊपर अवेलेबल कितना है डेटा उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। चलो अब चलते हैं आगे विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो आपका टू मंथ में इतने कोर्स होंगे, ठीक है। हाँ जी, तो क्या बोला हुआ है कि दो लोग बैठे हुए हैं और तीसरा उनके बीचों बीच बैठा हुआ है। तो इस टाइप के क्वेश्चन अगर आए तो कैसे करें? कुछ खास चीज़ नहीं है, जैसे हम डायग्राम बनाते आए हैं उसी तरीके से डायग्राम बनाएंगे। क्वेश्चन को पढ़ते हैं कि लड़कियों की कतार में कंचन ऊपर से पंद्रहवीं, ओके, और नीचे से पच्चीसवीं है। यानी यहाँ पे कंचन का नंबर ऊपर से पता है, नीचे से पता है, हम कुल लड़कियां निकाल सकते हैं, ये इन्फॉर्मेशन पता लग गई। उसकी बहन अलका जो कि इसी कतार में है, वह बिल्कुल कतार के मध्य में है, बिल्कुल मध्य में है। बताओ अलका का क्रमांक क्या है? जो जो इन्फॉर्मेशन उसको बनाओ। लड़कियों की कतार है, इस कतार में कंचन ऊपर से पंद्रहवीं और नीचे से पच्चीसवीं है। तो आप क्या मुझे बता सकते हो कि कुल लड़कियां कितनी होगी? फटाफट अपने मन में आंसर दे लो। कुल लड़कियां होंगी पंद्रह प्लस पच्चीस माइनस एक। अब तो पता है माइनस एक क्यों करते हैं, क्योंकि कंचन को हमने दो बार गिन लिया। पच्चीस पंद्रह चालीस, चालीस माइनस एक उनतालीस, उनतालीस लड़कियां कुल हैं। यानी मेरे पास में एक लाइन है, उस लाइन में टोटल लड़कियां कितनी है मेरे पास? उनतालीस। कोई बीचों बीच बैठा हुआ है, बिल्कुल सेंटर में बैठा हुआ है। इस बिल्कुल सेंटर का मतलब ये होता है कि इससे ऊपर जितनी होंगी उतनी ही इससे नीचे होंगी। अब ये कंसेप्ट आपका आएगा काम। टेबल अगर आपको अच्छे से आती है आप आराम से निकाल लोगे। अगर इसको मैं टू से डिवाइड करूं, ठीक है, तो उन्नीस दूनी अड़तीस ये हो गया, उन्नीस नंबर पूरा, तो उन्नीस लड़कियां ऊपर, उन्नीस लड़कियां नीचे, और ये बीचों बीच बैठी हुई है, बीचों बीच। अब आप खुद गिन लो, उन्नीस, उन्नीस दूनी अड़तीस और एक उनतालीस भी खुद, ठीक है। इसका मतलब इसका स्थान अगर मैं ऊपर से पूछूं तो उन्नीस लड़कियां तो ऊपर बैठी हुई है, तो इसका स्थान ऊपर से कौन सा हो जाएगा? बीसवां स्थान ऊपर से हो जाएगा, ठीक है। तो अलका का क्रमांक, जब कभी क्रमांक पूछा जाता है तो हम हमेशा स्टार्टिंग से देखते हैं। इसमें लिखा नहीं हुआ अलका क्रमांक ऊपर से कितना है, तब भी कॉमन सेंस वाली चीज़ है। क्रमांक मतलब रैंक में कौन से नंबर पे, तो ऊपर से रैंक बताई जाती है हमेशा। कभी थोड़ा ना बच्चा बोलता है मैं फर्स्ट आया हूँ, कहाँ से, नीचे से, नहीं। अगर वो थर्ड बोल रहा है, फोर्थ बोल रहा है, तो कहाँ से, ऊपर से ही होगा। तो ये बात आप समझ में आ गई। इसका यूज़ करके हमने कुल निकाला, कुल को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया हमने, यानी इतना ऊपर इतना ही नीचे और एक बीच में खुद।
ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। यानी इसको दो से डिवाइड कर दो, आधा आधा हो जाएगा, जितना पूरा पूरा नंबर आ रहा है वो तो ऊपर, वही नीचे और एक ही खुद हो गई, तो इसका क्रमांक ऊपर से बीस हुआ हो गया। आप इसको नोट कर लो, फिर अगले क्वेश्चन बताते हैं। पॉज करके नोट कर लिया करो। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कुछ व्यक्तियों की पंक्ति में, इस बार व्यक्ति नहीं दी हमें, कोई बात नहीं, कुछ व्यक्तियों की पंक्ति में राहुल बाएं से दसवां है, नितेश दाएं से नवा है, ओके, गौरव दोनों के बीचों बीच बैठा है तथा गौरव बाएं से सोलवा है। पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या निकाल देंगे। कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पहले वाले क्वेश्चन से थोड़ा अलग है। डायग्राम बनाते हैं। कुछ व्यक्तियों की पंक्ति में राहुल बाएं से, राहुल जी हमारे हैं बाएं से दसवें नंबर बैठे हैं, राहुल द्रविड़ नहीं है भैया, ठीक है, और नितेश है जो वो दाएं से नवा है, नितेश जो है दाएं से नवा है। गौरव दोनों के बीचों बीच बैठा हुआ है, गौरव दोनों के बीचों बीच बैठा हुआ है, यानी कि बिल्कुल सेंटर में कहीं पे बैठा हुआ है गौरव, ये गौरव है, ये बीचों बीच बैठा हुआ है, ओके। और गौरव बाएं से सोलवा है, ये गौरव जी का स्थान भी दे दिया हमें कि गौरव का स्थान बाएं से सोलवा हो गया। अब मुझे एक चीज़ बताओ, ज़रा थोड़ा सा लॉजिकली सोचो इस चीज़ को, कोई फॉर्मूला नहीं, कोई कुछ नहीं। एक बात बताना, दस लोग तो यहाँ तक ही हो गए, ठीक है, सोलवा ये खुद हो गया, तो बीच में ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह पाँच लोग ही होंगे। काउंट करेंगे नहीं, मैं करके बता रहा हूँ बस कि अगर मुझे ये पूछने हैं तो आप खुद सोचो कि सोलह टोटल है, जिसमें से दस निकल गया तो ये यहाँ से सिर्फ छठा होगा। इतना गिने कि ये यहाँ से कितना होगा, तो यहाँ से छठवा खुद होगा ये, तभी तो दस प्लस छः सोलह बनेगा, ठीक है। ये पूरा सोलह है, एक चीज़ मान लो, समझ लो यहाँ से ये सोलह है, दस यहाँ तक और छठा ये होगा, तभी तो दस और छः सोलहवां स्थान हो गया। छठा खुद है, यहाँ से शुरू करने पर छठा खुद है, एक दो तीन चार पाँच छः, छठा खुद है, तो इसके इधर कितने लोग बैठे हुए हैं, पांच लोग नहीं बैठे हुए हैं, यानी कि इस गैप में कितने लोग बैठे हुए हैं, पांच लोग, ठीक है। अब मुझे बताओ, बीचों बीच की बात कर रहा है बैठाने के लिए कि जो दोनों ये आ गए, भूल जाओ ये कौन से स्थान पे है, दो लोग ये हैं बस, ये हमारे राहुल जी हैं, ये हमारे नितेश जी हैं, ठीक है, इनके बीचों बीच ये खुद बैठा हुआ है, तो जितने लोग यहाँ होंगे उतने ही लोग यहाँ होंगे। ये बात समझ में आ रही है कि बीचों बीच अगर बैठा हुआ है ये दोनों से, इनकी क्या पोजीशन उससे कोई मतलब नहीं है, इनके बीचों बीच है, तो जितने लोग इसके और इसके बीच में होंगे उतने लोग इसके इसके बीच में होंगे। और ये अभी हमने निकाला पाँच है, कैसे, इसका सोलहवां स्थान था, दस और छः सोलह, छठा स्थान अगर यहाँ से है तो छठा तो खुद है, तो पाँच लोग ही तो होंगे इधर, ठीक है, यहाँ पाँच है तो यहाँ भी कितने होंगे, पाँच, यानी मुझे पता लग गया इधर भी कितने लोग बैठे हुए हैं, पाँच। अब मुझे बता दो इस चीज़ के अंदर पंक्ति में कुल लोग कितने हैं, तब आप खुद गिनो, दस तक तो ये, अगर यहाँ से कुल निकालें, कुल की अगर हम बात कर लें, दस तो यही हो गए, ठीक है, पाँच लोग ये हैं, एक खुद नितेश, एक खुद ये है, क्या नाम है इसका, गौरव, एक खुद गौरव, फिर पाँच लोग बैठे हुए हैं और फिर नौ लोग, ठीक है। तो आपका यहाँ से निकल गया पाँच पाँच दस, दस बीस और एक नौ दस। पंक्ति में कुल कितने लोग हैं, तीस लोग हैं। फटाफट से दोबारा क्विक रिवीजन ले लो इस क्वेश्चन का, एक बार जल्दी से बता देता हूँ, समझ में आ जाएगी ये वाली चीज़, ठीक है। मुझे लग रहा है थोड़ा सा किसी को डाउट है तो कुछ नहीं है, राहुल दसवें पे है, उसके बाद में ये नौवें पे है, ठीक है। इनके बीचों बीच कोई बैठा हुआ है, गौरव जी बैठे हुए हैं, इसका स्थान यहाँ से सोलहवां है। तो सीधी सी बात है कि यहाँ यहाँ से अगर हम काउंट करें तो यहाँ से छठवां स्थान है, यानी छठे स्थान मतलब हो गया कि एक दो तीन चार पाँच और छठवें पे गौरव बैठा हुआ है। इसके बाद में तो यहाँ पे पाँच लोग हैं। सिमिलरली इधर भी कितने लोग होंगे, पाँच लोग होंगे, क्योंकि बीचों बीच है। अब देख लो, दस जोड़ेंगे, पाँच जोड़ेंगे, एक ये खुद गौरव जोड़ेंगे, फिर पाँच जोड़ेंगे और फिर नौ जोड़ेंगे और आपका आंसर आ जाएगा तीस, यहाँ से निकल के आ जाएगा। कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी है, तीस निकल के आ जाएगी, ठीक है। और अलका का क्रमांक कितना आया था अपना, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस ऊपर उन्नीस नीचे, तो बीसवां स्थान था, ठीक है। हाँ जी, अब अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। एक लाइन में मोहन का आगे से दसवां स्थान है, जबकि महेश का पीछे से पच्चीसवां स्थान है और मोहित ठीक इन दोनों के मध्य हैं और लाइन में पचास व्यक्ति, तो मोहित का आगे से स्थान कितना होगा। एक लाइन में मोहन का आगे से दसवां स्थान है, ठीक है, जबकि महेश, अब सोचो मैं एम लिखूंगा तो कंफ्यूज हो जाएंगे, तो आप इसको पूरा लिख लो एक बार। महेश का पीछे से पच्चीसवां स्थान है, मोहित दोनों के ठीक मध्य में है, लाइन में पचास लोग हैं, ये पूरी लाइन है हमारे पास, इस लाइन में पूरी लाइन में पचास लोग हैं। खुद सोचो पचास लोग हैं यहाँ पे, ठीक है, दस तो यही हो गए, पच्चीस यहाँ तक हो गए, पच्चीस दस पैंतीस, तो ये कितने लोग हैं, पंद्रह, भाई पच्चीस यहाँ तक का, दस यहाँ तक का, ठीक है, ये कितने लोग हैं, पंद्रह, तभी तो पचास बनेगा ये, पच्चीस पंद्रह चालीस दस पचास, ये बात समझ में आ गई। यानी बीच में पंद्रह लोग बैठे हुए हैं और उन पंद्रह में बीचों बीच कौन बैठा हुआ है, मोहित। फिर वही वाली बात आती है, बीचों बीच है तो मतलब पंद्रह लोगों में बीचों बीच का मतलब होता है पंद्रह बटा दो, साढ़े सात, सात लोग इससे ऊपर, सात लोग इसके नीचे और ये खुद, ठीक है। अब आप मुझे एक चीज़ बता दो यहाँ से कि क्या पूछा है, मोहित का आगे से स्थान है। हमें डायग्राम में कंफ्यूजन हो रहा है, बिल्कुल क्लियर इन्फॉर्मेशन दिख रही है, ठीक है। अब इसका आगे से स्थान है, अब आप खुद सोचो, दस तक तो यहीं हो गया था, फिर सात ये, यानी मोहित के आगे सत्रह लोग बैठे हुए हैं। ये मोहित जी हमारे, नहीं सॉरी क्या नाम है, हाँ ये भी मोहित है, सारे एम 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 वाले हैं तो कंफ्यूज नहीं होना। ये मोहित जी हैं हमारे, मोहित जी के आगे सत्रह लोग बैठे हुए हैं, दस ये और सात ये, सत्रह लोग बैठे हुए, तो इसका स्थान कौन सा हो गया, स्थान हो गया अट्ठारहवा। ठीक है, तो मोहित का आगे से स्थान हो गया अट्ठारहवा। इस तरीके से आप ये वाला टाइप का क्वेश्चन कर सकते हो। ठीक है, आप एक बार इसको नोट करो, हाँ पॉज करो, नोट कर लेना। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अब जो नेक्स्ट टाइप है बहुत इंपॉर्टेंट है, पजल लाइक के क्वेश्चन, पजल टाइप के क्वेश्चन है, वो हो सकता है एक वीडियो में ना दो वीडियो में कंप्लीट करके खत्म हो जाएगा चैप्टर। और अब नया चैप्टर आपका इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकल सीरीज है, वो वीडियो मिस मत करना। जिस भी बच्चे को इंग्लिश अल्फ़ाबेट सीरीज में प्रॉब्लम आती है, याद नहीं होते, आर का नंबर अट्ठारह है, ठीक है, टी का नंबर बीस है, पी का नंबर सोलह है, ये आपको ऐसे याद होंगे। मतलब आप सिर्फ लिखा हुआ देखोगे, आपके मन में सिर्फ नंबर ही आएगा डायरेक्ट। मेरी गारंटी है पंद्रह मिनट के वीडियो के अंदर अंदर सिर्फ उसी पंद्रह मिनट में आपको याद हो जाएगा पूरा का पूरा। ठीक है, तो आप इसको नोट कर लो। अगला वीडियो लेके आता हूँ मैं आपके सामने।